नमस्कार, आशा करता हूं कि आप लोग ठीक हो। एक व्यक्ति जब पढ़ाई करता है, एग्जाम क्लियर करता है, उसके बाद वो एक ऑफिसर बनता है। फिर वो सोचता है और प्रण लेता है कि मैं इस देश को बदलूंगा, इस सिस्टम को बदलूंगा, इस देश के लिए कुछ अच्छा करूंगा, और वो करता भी है, अपनी जी जान लगा देता है। लेकिन फिर ऊपर से ऑर्डर आते हैं, उसके ऊपर दबाव बनाया जाता है पॉलिटिशियंस का, बड़े-बड़े अमीर लोगों का जो पार्टीज को फंड करते हैं, और उस ऑफिसर को कहा जाता है कि तुझे काम करना पड़ेगा सरकार के अकॉर्डिंग, जो सरकार चाहती है, जिस तरीके से काम करवाना चाहती है, जिसके लिए काम करना चाहती है, तुम्हें उसके लिए काम करना पड़ेगा। बट वो ऑफिसर नहीं सुनता। वो ऑफिसर बोलता है कि मुझे संविधान के मार्ग पर चलना है, जो मुझे संविधान में कहा गया है मैं उसकी सुनूंगा, और वो अपना काम बखूबी करता है बिना सोचे समझे कि उसके खिलाफ क्या-क्या एक्शन लिए जा सकते हैं। वो सोचता है कि वो सिस्टम को बदलेगा, लेकिन सिस्टम फिर उसके पीछे पड़ जाता है, उसके ऊपर आरोप लगाए जाते हैं, उसकी फैमिली पर अटैक किया जाता है, personal attack, verbal attack, court war. फिर उसको किसी भी केस में फंसा दिया जाता है, उसके ऊपर आरोप लगा दिए जाते हैं कि आपने फिरौती करी है, आपने पैसा वसूली करी है, आप करप्ट ऑफिसर हो। फिर क्या, या तो वो ऑफिसर हताश हो जाएगा या तो वो भी इस करप्ट सिस्टम का पार्ट बन जाएगा। लेकिन कुछ ऑफिसर ऐसे भी होते हैं जो सिस्टम से लड़ते हैं, चाहे फिर कुछ भी हो जाए। चलिए बात करते हैं Sameer Wankhede के बारे में। अभी क्या हो रहा है Sameer Wankhede के साथ? मैंने अपनी पिछली वीडियो में बात करी थी किस तरीके से उनके ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं, क्या केस बन रहा है। अब जो बात सामने आ रही है कि Sameer Wankhede के ऊपर ही केस कर दिया गया है, और वो केस है एक्सटॉर्शन का, फिरौती का। और वो केस क्या किस बुनियाद पे है? केपी गोसावी के एक बॉडीगार्ड, सो कॉल्ड बॉडीगार्ड, जिसका नाम है प्रभाकर सेल। प्रभाकर सेल ने टीवी पे आकर, मीडिया के सामने आकर ये बोला है कि केपी गोसावी की कॉल पे बात हुई थी, जिसमें ये डील रखी गई थी कि 25 करोड़ रुपए दो और बेल मिल जाएगी। 25 करोड़ रुपए की बात रखी गई थी, डील फिक्स हुई 18 करोड़ रुपए में, और 8 करोड़ रुपए Sameer Wankhede को देने की बात करी गई है प्रभाकर सेल द्वारा, जो कि गवाह है। अब प्रभाकर सेल ने ये बात पूरे मीडिया चैनल्स के सामने करी, जिसके बाद ये एक हाईलाइट बन गई। उसके बाद प्रभाकर सेल की, जो गवाह प्रभाकर है, इसकी बात को एविडेंस मानते हुए केस बना दिया गया Sameer Wankhede के ऊपर। आपको बता दूं, केपी गोसावी जिनकी फोटो है आर्यन खान के साथ, इनको गिरफ्तार कर लिया गया है पुणे पुलिस द्वारा। कमाल की बात यह है कि परमबीर सिंह जो अभी तक फरार है, अब देश में है विदेश में पता नहीं कहां पर है, उसको गिरफ्तार नहीं कर पाई है पुलिस, लेकिन केपी गोस्वामी को गिरफ्तार कर लिया कुछ ही दिनों में, कुछ ही घंटों में। अब क्या हो रहा है कि मुंबई पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है Sameer Wankhede के खिलाफ। मुंबई पुलिस ने एक टीम बनाई है 4 लोगों की, जो इस पूरे मामले की जांच करेगी।
अब Sameer Wankhede पहुंचे बॉम्बे हाईकोर्ट, जहां उन्होंने ये मांग रखी कि मुझ पे जो भी इन्वेस्टिगेशन करना चाहते हैं करिए, लेकिन ये पूरी इन्वेस्टिगेशन या तो सीबीआई करे या तो एनआईए करे, कोई भी सेंट्रल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी करे। लेकिन बॉम्बे हाई कोर्ट ने इस याचिका को खारिज कर दिया। लेकिन उन्होंने ये बात रखी कि आपको अरेस्ट से तीन दिन पहले एक नोटिस आएगा, जिसके बाद ही आपको अरेस्ट किया जाएगा अगर कोई भी कार्रवाई होती है तो। तो ये एक रिलीफ है Sameer Wankhede के लिए कि उनको तीन दिन का टाइम मिलेगा जब भी उनकी खिलाफ अरेस्ट वारंट निकलता है तो। Sameer Wankhede ने कोर्ट के सामने साफ साफ बोला कि मैं कोई ड्रग पैडलर नहीं हूं, मैं एनसीबी का जोनल डायरेक्टर हूं, एक सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑफिसर हूं और मुझे सुरक्षा का पूरा अधिकार है और मेरी सुरक्षा के लिए कोर्ट इसके ऊपर कुछ फैसला सुनाए। अब जो Sameer Wankhede की सिस्टर है जैस्मिन वानखड़े, उन्होंने एक अपील करी है एनसीडब्ल्यू से, नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन से, safeguard my constitutional rights as a woman, as Malik, Nawab Malik has been violating her privacy. She said that the minister is sharing her pictures from her social media profile to make baseless allegations against her brother. उन्होंने साफ साफ आरोप लगाया है नवाब मलिक के ऊपर कि उनकी वजह से जो मेरा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है वो खतरे में है। जिस तरीके से वो मेरी पर्सनल पिक्चर्स को पब्लिकली शेयर कर रहे हैं मेरे Instagram से निकाल कर, वो सरासर गलत है और इसके बुनियाद पर वो मेरे भाई Sameer Wankhede के ऊपर बेबुनियाद के एलिगेशंस लगा रहे हैं। इसके जवाब में एनसीडब्ल्यू ने बोला है, जहां तक बात है किसी की पर्सनल पिक्चर्स को पब्लिक करना, सर्कुलेट करना, जो कि सरासर गलत है, इसके खिलाफ हम एक्शन लेंगे। इसी के साथ साथ Sameer Wankhede की पत्नी क्रांति रेडकर ने सीएम उद्धव ठाकरे को लेटर लिखा है, जिसमें उन्होंने सारी बातें रखी है कि किस तरीके से उनके पति को हरास किया जा रहा है, उनके ऊपर बेसलेस एलिगेशन लगाए जा रहे हैं और उन्हें फंसाया जा रहा है। तो Sameer Wankhede, जिन्होंने बड़े बड़े ड्रग पैडलर्स को पकड़ा, हर उस व्यक्ति को गिरफ्तार किया जो ड्रग्स से लिप्त पाया गया, चाहे वो किसी बाप का बेटा हो, चाहे वो खुद किसी का बाप हो, हर किसी के ऊपर कार्रवाई करी। वही Sameer Wankhede अब चुभने लगे हैं कुछ नेताओं की आंखों में। वही Sameer Wankhede अब खटक रहे हैं इन बड़े बड़े पैसे वाले लोगों के आंखों में। अब जैसा कि आप जानते हो, आर्यन खान को बेल मिल चुकी है और उस जश्न में मन्नत के बाहर पटाखे फोड़े गए। अब कहां है वो लिबरांडूस, कहां है वो लोग जो ज्ञान पेल रहे थे, प्रोपेगेंडा फैला रहे थे कि दिवाली पर पटाखे मत फोड़ो, धुआं होता है, पॉल्यूशन होता है, कुत्ते डर जाते हैं। और ये वही लोग हैं जो चिकन भी खाते हैं, मटन भी खाते हैं, हर चीज खाते हैं और फिर बोलते हैं कि कुत्ते डर जाते हैं, पक्षियों के कान खराब हो जाते हैं पटाखे फोड़ने से। खैर, अब तो कोई कुछ बोलेगा नहीं। पाकिस्तान जीती, पटाखे फूटे इंडिया में, लेकिन तब सब लोग चुप थे। तब कहां गया इनका ज्ञान, तब कहां गया इनका प्रोपेगेंडा? खैर, अब देखिए किस तरीके से पूरा का पूरा यूटर्न आ चुका है। Sameer Wankhede जो केस लड़ रहे थे, अब उन्हें खुद का केस लड़ना पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि वो सिस्टम को बदलना चाहते हैं, क्योंकि वो ड्रग पैडलर्स का सफाया करना चाहते हैं, क्योंकि वो इंडिया को ड्रग फ्री बनाना चाहते हैं, इसलिए। और ये आज की बात तो है नहीं, पहले भी ऐसा होता आया है। आपको याद होगा अर्नब गोस्वामी के साथ क्या हुआ था। अर्नब गोस्वामी को तो कोई नोटिस भी नहीं दिया गया, सीधा पुलिस आई और घर से उनको अरेस्ट करके ले जाया गया। उनके पैरों में चप्पल तक नहीं थी। और अरेस्ट करने कौन आया था? सचिन वाजे। सचिन वाजे वही शख्स है जो अभी एनआईए की गिरफ्त में है, जिसके ऊपर आरोप लगा था एंटीलिया केस को अंजाम देने का। और सचिन वाजे किसके करीब था? परमबीर सिंह के। और परमबीर सिंह का अता पता नहीं है, पता नहीं कहां है वो शख्स, देश में है विदेश में है, कुछ नहीं पता। तो आप देख सकते हो कि क्या चल रहा है। यही नहीं, कंगना के साथ भी हुआ था। जब कंगना ने आवाज उठाई तब कंगना की आवाज को भी दबा दिया गया, उनका ऑफिस सरेआम तोड़ दिया गया। आसपास कई सारे अवैध ऑफिसेस थे, अवैध इमारतें थी, लेकिन उन्हें टच भी नहीं किया गया, सिर्फ कंगना का ऑफिस ही तोड़ा गया। आपको तो याद ही होगा क्या क्या नहीं बोला गया कंगना को। बदतमीज औरत, बेशरम औरत, और धमकी भी दी गई कि आके दिखाए जरा, हम देख लेंगे। फिर भी कंगना आई और सिस्टम से लड़ी, केस लड़ा और केस जीती भी। और अब Sameer Wankhede, आप देख ही रहे हो क्या क्या हो रहा है। सुशांत, अर्नब, कंगना, समीर और मेरे साथ ही कुछ यूट्यूबर्स भी, जो भी आवाज उठाता है अपनी अन्याय के खिलाफ, सिस्टम के अगेंस्ट, इंसाफ के लिए, उसकी आवाज को दबा दिया जाता है और उसे फंसा दिया जाता है। Sameer Wankhede के साथ भी ऐसी हो रहा है। कभी उनका धर्म पूछते हैं, कभी उनकी जात पूछते हैं। Sameer Wankhede को समीर दाऊद वानखड़े बना दिया गया। और जब एविडेंस सामने आया, इसमें साफ साफ लिखा हुआ था समीर धन्यदेव वानखड़े, तो इन्होंने धन्यदेव को दाऊद बना दिया। क्यों? क्योंकि Sameer Wankhede ने बड़े लोगों पर हाथ डाल दिया इसलिए। लेकिन इस मुश्किल की घड़ी में Sameer Wankhede के साथ पूरा देश खड़ा हुआ है। मैं खड़ा हूं, आप लोग खड़े हैं, और खड़ा होना भी चाहिए, क्योंकि जब एक ईमानदार ऑफिसर ईमानदारी से काम करता है ना, तो हमारा भी कर्तव्य बनता है कि उसे सपोर्ट किया जाए। इस वक्त Sameer Wankhede का सब कुछ दांव पे लगा हुआ है, उनका काम, उनका नाम और उनकी जान, हर चीज। फिर भी वो इंसान लड़ रहा है, लेकिन जीत सत्य की होगी, मुझे इस बात पे पूरा विश्वास है। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, सपोर्ट करो Sameer Wankhede को, अपनी राय दो comment सेक्शन में, वीडियो को शेयर करना ना भूले। तब तक के लिए धन्यवाद। सत्यमेव जयते।